साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल टेक स्टडी पे। साथियों, आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से BPSC TRE 3.0 से संबंधित आज की जो महत्वपूर्ण खबरें हैं उसको देखने वाले हैं। और आज कई ऐसे महत्वपूर्ण खबर आए हैं जो कि चौंकाने वाले हैं सेटिंग को लेके। तो दोस्तों, वीडियो को आप अंत जरूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो पाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले न्यूज़ पे अगर हम खबर डालें तो आप देखिएगा कि पहला न्यूज़ जो है कि पेपर लीक में यूपी बंगाल भी जाएगी ईओयू की टीम। आपको पता है कि जांच जो है चल रही है, बीपीएससी से भी सवाल जवाब हुए हैं और पेपर लीक के मामले में अब देखिएगा कि ईओ की टीम जो है अब बंगाल भी जाने वाली है और यूपी भी जाने वाली है। बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि बीपीएससी के द्वारा ली गई शिक्षक भर्ती परीक्षा के तीसरे चरण के पेपर लीक मामले में आर्थिक अपराध इकाई यानी ईओयू की छापेमारी जारी है। हजारीबाग और पटना में पकड़े गए अभियुक्तों से पूछताछ में मिली निशानदेही पर पटना, हाजीपुर समेत विभिन्न जिलों में छापेमारी की जा रही है। पेपर लीक में उत्तर प्रदेश का भी कनेक्शन सामने आया है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल के कोलकाता के प्रिंटिंग प्रेस से प्रश्न पत्र लीक की जानकारी भी मिली है। ऐसे में जल्द ही ईओयू की विशेष टीम जो है संबंधित आरोपितों की तलाश में यूपी और बंगाल जा सकती है। ईयू सूत्रों के अनुसार अब तक की जांच में पेपर लीक में ऐसे गिरोह के संलिप्तता सामने आई है जो पहले भी अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं का पेपर लीक जो है करा चुका है। रिमांड पर लिए गए अभ्यर्थियों से पूछताछ में इनके बारे में जानकारी भी मिली है जिनकी तलाश की जा रही है। देखिए, एक चीज़ तो यहाँ पर तय है कि जब भी कोई घटना ही होती है बिहार में, कुछ भी होता है, तो इसमें जो छोटी मछली है वो तो फंस जाती है जाल में, लेकिन जो बड़ी मछली है वह हाथ नहीं आती है और वहीं से लिपापोती शुरू हो जाता है। तो अब देखिएगा पेपर लीक में यूपी से बंग यूपी और बंगाल जाएगी यूई की टीम। अब कहीं ना कहीं इस बात को घुमाने की यानी कि इसको दिशा मोड़ने की बातें कही जा रही है। आप देखिएगा, इसके पहले बीपीएससी के जो अधिकारी हैं उनके नाम आ रहे थे, लेकिन सिर्फ सवाल जवाब की तलब हो गई, उसके बाद से ना कोई उस प्रोसेस कोई आगे नहीं बढ़ा। तो इसलिए जो बड़ी मछली होती है ना वो फंसती नहीं है और ऐसे ही करते करते यह लीपा पोती हो जाएगा। जहाँ तक मुझे अंदेशा लग रहा है कि यह लीपा पोती हो जाएगा और इसमें कोई कुछ भी बहुत ज़्यादा होने वाला नहीं है। अब देखिए, चौंकाने वाला खबर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि नब्बे सीट, नब्बे फीट जो है रोड में होती थी अभ्यर्थियों से सेटिंग। अब बताइए, नब्बे फिट रोड पे होती थी अभ्यर्थियों की सेटिंग। और देखिए, पिछले दिनों ईओयू ने पेपर लीक में आम लोगों से जानकारी पाने के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किया था। इसी हेल्पलाइन नंबर पर ईओयू को पटना बाईपास के पास नब्बे फिट रोड में एक ठिकाने की जानकारी मिली है। इसके बाद ईओयू की टीम ने नब्बे फीट स्थित ठिकाने पर छापेमारी की और इस कमरे का इस्तेमाल सॉल्वर गिरोह के सदस्य अभ्यर्थियों से सेटिंग के लिए करते थे। पैसों के लेन देन की जानकारी भी सामने आई है, जिसकी पुष्टि अभी की जा रही है। ये मामला तो निकल के आ रही है, लेकिन जो बड़ी मछली है वह कब हाथ लगेगी, क्या मामला इसी पे सिमट के रह जाएगा? क्या आप यूपी और बंगाल घूमते रह जाएंगे? यही होगा। यूपी, बंगाल, कोलकाता, ये तो बात है ही कि यहाँ से पकड़े जाएंगे। क्या बीपीएससी के जो बड़े अधिकारी का नाम जो आ रहा था, क्या उनकी जांच नहीं होगी? क्या सिर्फ सवाल जवाब हो जाएगा तो ख़त्म? अब देखिए क्या होता है। चलिए अगले न्यूज़ को देखते हैं। अगली न्यूज़ जो निकल के आई है वह हाई कोर्ट का मामला है। परिणाम रद्द करने पर सरकार व बीपीएससी से जवाब तलब मांगा गया है। आपको याद होगा कि कंप्यूटर साइंस को लेके यह मामला फंसा हुआ है। ये कंप्यूटर जो साइंस के अभ्यर्थी थे उनका कहना था कि भाई सीटें हमारे पास और सीटें थी, सीटें खाली रह गई, लेकिन हम लोग जो योग्य अभ्यर्थी थे हम लोग को नहीं लिया गया और यह मामला जो है कोर्ट में गया था। और इसी मामले में हाई कोर्ट ने क्या किया है कि परिणाम रद्द करने पर सरकार और बीपीएससी से जवाब तलब मांगा है। ठीक है, तो कंप्यूटर साइंस विषय में जो उच्च माध्यमिक शिक्षकों की नियुक्ति का मामला है, जो आपको पता है कि जो उच्च माध्यमिक शिक्षकों की नियुक्ति हुई थी और जल्दबाजी में लिया गया था। देखिए, पटना हाई कोर्ट ने कंप्यूटर साइंस विषय में उच्च माध्यमिक शिक्षकों की नियुक्ति के लिए निकाले गए परिणाम को निरस्त करने को लेकर दायर याचिका सुनवाई पर करते हुए राज्य सरकार और बिहार लोक सेवा आयोग को हलफनामा दायर करने के लिए कहा है। यानी कि जो रिजल्ट जारी हुआ था बीपीएससी की ओर से, उसको जो है मतलब कैंसिल करने की बात कही गई है। न्यायाधीश अंजनी कुमार शरण की एकल पीठ ने ब्रजेश दास एवं अन्य की रीच याचिका पर सुनवाई करते हुए चार सप्ताह में हलफनामा दायर करने का आदेश दिया है। आयोग द्वारा विभिन्न विषयों के शिक्षकों के चयन के लिए 30 मई 2023 को विज्ञापन जारी किया गया था। आपको पता है ये टी आर ई वन का मामला है, जिसमें आठ हज़ार तीन सौ पंचानवे कंप्यूटर पर यानी कि साइंस के शिक्षक पद पर चयन करने थे। कागजात के सत्यापन हेतु अट्ठाईस अगस्त 2023 को पहली बार इसकी सूचना जारी की गई थी और दो अक्टूबर 2023 को एस टी टी का रिजल्ट जारी किया गया था। वहीं अधिसूचना 10 नवंबर 2023 को जारी की गई थी। तो इसी सब मामले को लेके जो है यह मामला जो है हाई कोर्ट में चल रहा है और यानी कि जो आपकी नियमावली है उस पर भी आपकी बातें चल रही है और यहाँ पे परिणाम रद्द करने की बातें जो है कही जा रही है और यहाँ पे सरकार से और बीपीएससी से सवाल किया जा रहा है। तो ऐसा नहीं है कि सरकार और बीपीएससी से सवाल नहीं किया जा रहा है, तो बाकी जो अभ्यर्थी है वे अपना काम आगे कर रहे हैं कानूनी प्रक्रिया के माध्यम से। अब सवाल आते हैं कि आपकी परीक्षाएं कब होगी, ये तो लीपापोती चलती ही रहेगी। तो देखिए, आपकी परीक्षाएं जो है इस लीपापोती का शिकार भी है। जब तक यह मामला चलता रहेगा, जब तक एक निष्कर्ष पे नहीं पहुंच जाती है यह जांच, जब तक निष्कर्ष पे नहीं पहुंच जाती है बीपीएससी भी आगे अपना कदम नहीं बढ़ाएगी और थोड़ा सा और भी आपको इसमें विलंब देखने को मिलेगा। ऐसा अनुमान है कि अब देखिए, अगर अप्रैल में कुछ नहीं हुआ तो फिर चुनाव से पहले कुछ होगा नहीं। तो एक उम्मीद बैठ बची हुई है कि बीपीएससी की जो बैठक होने वाली है अप्रैल के फर्स्ट वीक में होने वाली है, उस बैठक में एग्जाम को लेके बातें होगी, उसमें अलग से रणनीतियाँ अपनाई जाएगी और उसमें क्या कुछ होगा, जो मामला निकल के आएगा उसकी जानकारी हम आपको आगे देंगे। लेकिन आप एक संभवतः तिथि अगर जानना चाहते हैं तो मई तक आपके एग्जाम जो होंगे मई लास्ट तक होंगे, जिसकी सूचना भी मैंने कल आपको दिया था। तो यही खबर जो आज निकल के आई है, जो आप सबने आप लोगों के सामने जो है मैंने रखा। ऐसे ही जो भी अपडेट निकल के आएगी आप सभी के साथ शेयर करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।